हेलो दोस्तों, ये देखिए, ये है गोभी की भजिया और ये है आलू की भजिया और ये है मंगोड़े, यानी मूंग दाल की, हरी मूंग दाल की मंगोड़े है ये। तो आज मैं तीन तरीके से आपको भजिया बनाना सिखाऊँगी। तो ये देखिए, मैं रात भर भिगो दी थी, धो के छाननी हूँ छन्नी पर, और जितना एक्स्ट्रा पानी वो भी निकालूँगी, पर इसके ना छिलके नहीं हटाना है, छिलके के साथ छिलके के साथ हम मिक्सर में अच्छे से पीस लेंगे। तो इसके लिए मैं क्या कर एक मिक्सर जार ले ली थी, इसमें मैंने डाल दिया, इसमें दो तीन मैंने ग्रीन चिली डालूँगी, आधा टुकड़ा ला वो जिंजर डाल दूँगी, यानी आधा टुकड़ा मैं अदरक डाल दूँगी और दो तीन हरी मिर्च, और इसे पीस के एक बाउल में ले लेंगे। मैंने पीस के इसे बाउल में ले लिया और इसमें क्या करेंगे, चॉप करके चॉपर में मतलब बारीक काट काट के हम प्याज ले लेंगे। तो मैं जो मैंने ब्लेंडर दिखाया था मैं उसी में चॉपर में चॉप कर लिया। और तीन मीडियम साइज़ का ये मतलब प्याज है, इसी को मैंने काट के इसमें ले लिया है। मैंने पहले अदरक और मिर्ची डाल लिया है काट के, तो इसमें मैंने ये डाल दी, थोड़ी सी मैंने डाल दिया ब्लैक पेपर, ज़्यादा कुछ नहीं जाता है। प्याज, ब्लैक पर पेपर, ग्रीन चिली और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और अदरक, बस इतने चीज़ डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अगर आपको सॉफ्ट खाना है मंगोड़े तो थोड़ी सी यहाँ पिंच सोडा डाल सकते हैं, पर मैं सोडा नहीं डालूँगी, ऐसे ही बनाऊँगी। और एक मुट्ठी मैंने यहाँ धनिया पत्ता डाल दिया, अगर आपको डालना है तो डालिए, नहीं तो अच्छा ऑप्शनल है, ये ज़रूरी नहीं, पर मैं मिक्स करके अलग रख लूँगी। फिर मैं कढ़ाई रख दी थी गर्म करने के लिए। कढ़ाई अच्छे से गर्म हो गया था, इसमें मैं डालूँगी थोड़ा थोड़ा करके मंगोड़े डालेंगे। और मैंने पहले चेक किया था थोड़ा ज़्यादा गर्म हो गया था, तो मैं यहाँ गैस बंद करके डाल रही हूँ। ज़्यादा गर्म हो जाए तेल तो गैस बंद कर दीजिएगा, पर कभी भी भजिया को हाई पे मत तलिए, मीडियम और हाई के बीच गैस की फ्लेम रखिए तब उसे तलिएगा। और ये मैं भजिया फटाफट रेडी करें, तीन तरीके के मैंने भजिया बनाया है, मंगौड़े, आलू की और गोभी की, क्योंकि फरमाइश भी सबकी अलग अलग होती है। बेटे को चाहिए रहता आलू की, बेटी को गोभी की, हम लोगों को मूंग की दाल की चाहिए रहता। अगर आपको छिलके वाली मूंग नहीं है तो पीली वाली मूंग दाल से भी बना सकते हैं, पर उसे दो तीन घंटा भिगो दीजिए, अच्छे से दो तीन बार धो लीजिए और छन्नी पे छान दीजिए। और हाँ, कोशिश करिएगा कि बिना पानी के पीसे, बस मैंने ज़्यादा नहीं डाला था, इतने बेटर मैंने दो चम्मच पानी डाला था। अगर पानी डाल देंगे तो पानी छोड़ देगा। अगर कभी बाई चांस गीला हो जाता है, पानी हो जाता, अच्छे से नहीं बन पाता मंगोड़ा, तो दो चम्मच उसमें छान के अच्छे से बेसन डालिएगा, चावल नहीं बेसन, पर छन्नी से छान के डालिएगा, समझ में आए। तो उससे क्या होता है कि वो बेटर पकड़ में भी आ जाता और बन भी जाता है, इसलिए उसे छान के डालिए, बिना छाने मत डालिए, कभी ऐसे हो गए तो। लेकिन मंगोड़े ऐसी चीज़ है कि जब आपको बनाना हो तभी पीसिए, और तुरंत तब भी नमक डालिए, पहले मत डालिए, और प्याज, और जैसे बनाना उसी समय पीस के रेडी रखिए। इसे बस बेटर रेडी करो और फटाफट बनाइए। ये ऊपर से करारी लगती है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट लगती है, इतनी अच्छी और यमी भजिया लगती है, क्या बताने को। तो मैं इसे पूरा तल लेती हूँ और तल के मैं एक बगल में मैंने प्लेट ले लिया, प्लेट में मैंने जाली ले ली है, मेरा पिज़्ज़ा जाली है, आपके पास कोई जाली हो तो ले लो।
और नहीं तो प्लेट में टिश्यू पेपर लगा लो, ऐसे भी इसमें तेल नहीं रहता है। बहुत अच्छी भजिया बनी थी। तो ये हो गई हमारी मंगोड़े की भजिया। इसके बाद हम चलते हैं आलू के भजिया बनाने। इसके लिए मैं देखिए चिप्स काटने वाला रहता है, उसे मैं काट ली बारीक बारीक और पानी में डाल दी, नहीं तो आलू काला पड़ जाएगा। फिर इसको छन्नी पे डाल के पानी निकाल लूँगी। एक्स्ट्रा पानी निकालने के मैं छन्नी पर डाल दूँगी, पूरा पानी निकल जाएगा। तब तक हम इसका बैटर बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने लगभग दो सौ ग्राम लगभग मैंने बेसन लिया है, लगभग 200 ग्राम। और दो से ढाई चम्मच मैं यहाँ चावल के आटा लूँगी। चावल के आटा इसमें ज़रूर डालिए, करारी बनती है। तो दो से ढाई चम्मच मैंने चावल का आटा ले लिया और बेसन को मैं अच्छे से छान ली हूँ। बिना छाने बेसन कभी भी मत लीजिएगा। और ये भजिया बहुत पसंद आती है, मतलब आलू के है पर तरीका अलग होना चाहिए बनाने को, तो अच्छा बनता है। और भजिया बहुत क्रिस्पी और करारी बनती है। पर याद रहे चिप्स में काटेंगी ज़्यादा मोटा नहीं, ज़्यादा पतला नहीं। मैंने ज़्यादा नहीं, पिंच मैंने हल्दी डाला, ज़्यादा नहीं डाला है, थोड़ा सा मैंने हल्दी डाला, तो ज़्यादा पीला नहीं। और मैं आधा चम्मच जीरा पाउडर डाली हूँ यहाँ पर। और ये मसाले मिक्स कर लेंगे तो टेस्ट आता है, सारे मसाले डालने ही चाहिए। यहाँ मैंने थोड़ी सी रेड चिली पाउडर डाला है, ज़्यादा नहीं डाला, थोड़ा ही डाला, क्योंकि बेटा कम तीखा खाता, आपको जितना तीखा चाहिए उतना डाल सकते हैं। और यहाँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिए, अच्छा लगे। अगर आपके पास कस्तूरी मेथी हो तो क्रश करके वो भी डाल दीजिए, पर मैं यहाँ भूल गई थी, मैंने बाद में डाला था। मैंने जवाइन को क्रश करके डाला था और थोड़ा हींग डाला था। जो जवाइन आता है ना, उसे मैं हाथ में मल के डाली थी और थोड़ा हींग डाला था, पर वो दिख नहीं पाया। और आधा चम्मच मैंने यहाँ डाला था गरम मसाला। और मैंने ना एक मिर्ची को काट कर डाल दिया था, बाद में भी बोला था मम्मी तीखा लग रही है, लेकिन अगर आपको खाना हो तो मिर्ची डालिए, बच्चों को नहीं पसंद हो तो मिर्ची मत डालिए, स्किप कर सकते हैं आप मिर्ची को। बस थोड़ी सी रेड चिली पाउडर डालिए तो तीखा आ जाता है उसी से। और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे पानी डाल के, जैसे थोड़ा थोड़ा पानी डालिए, कभी भी बेसन में थोड़ा थोड़ा। और मैंने बोला थोड़े से धनिया भी डाल देते हैं, तो थोड़ा सा मैंने धनिया पत्ता भी डाल दिया था। और इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लीजिए। और अगर आपकी आलू नहीं चिपकती है, बेसन को नहीं पकड़ती है, तो बेसन के बेटर में ही थोड़ी सी एक चम्मच तेल डाल दीजिएगा, तो आराम से आलू में पकड़ लेगा। पर अगर आलू में आपका पानी रहेगा तो नहीं पकड़ेगा, तो इसीलिए आलू को धो के काट के छान के छन्नी से अच्छे से पानी सुखा लीजिए, तब काटिए। उसे छन्नी पर डाल दिए, पानी निकल जाएगा। तो यहाँ मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी डाली, तो और पानी डाले कि कितना इस पे जाता है, उसके बाद बेसन बेसन पर डिपेंड होता है। इसे अच्छे से फेंटिए। यहाँ भी किसी को करारी चटपन में किसी की भजिया में भज सोडा नहीं डाली हूँ, बहुत से लोग सोडा डालते हैं, पर मैं कहीं भजिया में सोडा नहीं डाली और अच्छी बनी थी सारी भजिया हम लोगों का सबसे ज़्यादा अच्छी बनी थी। तो मैं जैसे जैसे पानी मुझे लगता है वैसे वैसे बना रही हूँ। अगर मेरे चैनल पर न्यू व्यूअर है तो प्लीज़ आपसे एक रिक्वेस्ट है कि मेरी कोई भी एक रेसिपी बनाइए। और मेरे चैनल की खासियत यही है, मेरी रेसिपी की यही खासियत है कि एक से एक टिप्स यहाँ मिलता है, एक से एक मिलता है जो शायद ही कोई जानता होगा। मैं इसे अच्छे से फेंटूंगी, इतने अच्छे से फेंटना है कि फ्लफ़ी हो जाए। मैंने सोडा बिल्कुल कहीं नहीं डाला, अगर आपको डालना है तो डाल सकते हैं, पर मैंने नहीं डाला यहाँ पे सोडा। और मैं इसे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के फेंटूंगी। और पुराने व्यूअर को मेरा पता है कि चैनल पर मेरे केवल टिप्स मिलते हैं, एक से एक टिप्स मिलते हैं।
आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा, मेरी एक रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा, फिर आप कमेंट करके खुद बताएँगे कि मेरी रेसिपी कैसी है। अगर आपको समझ में ना आया है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं कि कहाँ गड़बड़ है, कहाँ सही है। तो ये बेटर ज़्यादा ना पतला चाहिए ना गाढ़ा चाहिए, थिक चाहिए, पर हाँ एक रिबन के जैसे ज़रूर होना चाहिए। तो देखिए मैं मेरा तेल गरम था क्योंकि मैंने मंगोड़े तले थे, अभी यहाँ मैं आलू का भी तल लूँगी। तो बगल में देखिए तल के मंगोड़े भी रखे हैं फटाफट, और बच्चे मेरे लेते जा रहे हैं, जिनको जो खाना है वो खाते जा रहे थे। पर याद रहे कि बहुत ज़्यादा भजिया के लिए तेल गर्म नहीं हो, अगर गर्म गलती से हो जाए तो एक डाल के चेक कर लीजिए, अगर वो भी नहीं पूरा पड़ गया है तो गैस बंद कर दीजिए। पूरा अगर आप भजिया डाल दिए हैं पकौड़े तेल में, लग रहा कि तेल में से पकौड़े जल रहा, तुरंत गैस बंद कर दीजिए, उसके बाद इसे पलटिए। और एक टिप्स और याद रखिए, भजिया डालिए थोड़ा सा एक मिनट आधा मिनट रुकिए, तुरंत चम्मच मत लगाइएगा, है ना। उसके बाद भजिया को पलटिए। आप कभी भी ऐसे बनाएं तो, तो आपकी भजिया बिल्कुल बिना तेल के निकलेगी। कितने लोगों की भजिया ऑयली निकलते नहीं, या तो ज़्यादा कम लो फ्लेम होता है ना तो निकलती है, हाई पे तो जल ही जाता है। इसलिए मीडियम और हाई के बीच में गैस की फ्लेम रखिए और तब इसे बने। और एक बात और याद रखिए, इस तेल को बार बार मत तलिए, इसी तेल में मत तलिए। मैं उतना ही तेल लेना पसंद करती हूँ, जैसे कि भजिया बनाऊंगी इसे मैं छान के रख लूँगी बाउल में और दो तीन दिन में सब्जी में इस्तेमाल करके ख़त्म कर दूँगी। पर हर बार मैं दूसरी लेती हूँ तेल, ज़्यादा नहीं, एक से दो बार तलिएगा, उससे ज़्यादा मत तलिएगा। तो ये देखिए मेरी आलू की भी भजिया बन के फटाफट रेडी हो गई है। किसी किसी की मैंने बताया कि आलू के भजिया में बेटर नहीं पकड़ता है, तो बेटर में ना बेसन में थोड़ी सी तेल डाल दीजिए, कच्चा तेल, कोई भी तेल डाल सकते हैं, हाँ, पर सरसों मत डालिएगा, उसकी फ्लेवर सही नहीं आती। तो ये तल जाएगा तो फिर मैं इसे निकाल दूँगी। इसके बाद एक बैच और मैं तलूँगी। और हाँ, आप कमेंट करिएगा कि आपको अगला रेसिपी क्या चाहिए, तो मैं उस पर काम करूँगी, फिर मैं आपको ज़रूर लाऊँगी वीडियो। और प्लीज़ प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि लाइक करिए, पर शेयर ज़रूर करिए लोगों को और सब्सक्राइब करिए। आपसे इतनी रिक्वेस्ट है कि आप सब मेरे एक फैमिली के जैसे, इतनी मेरे लिए तब कर ही सकते हैं। तो ये मैं दूसरी बैच भी डाल दूँगी। अगर आपको इसके अलावा और कोई भजिया चाहिए तो बता सकते हैं। मेरे चैनल पर एक पनीर की भजिया है, वो बहुत पसंद आया मेरे बच्चों को, तो आप वो भजिया बना सकते हैं। मेरे चैनल पर एक चाइनीज़ भजिया है नूडल्स की, वो भी ट्राई कर सकते हैं। आपको जो सीखना है सीखिए। भजिया सब लोग बनाते हैं, पर इसमें कोई ख़ास टिप्स है, अलग तरीका है, इसलिए मैंने बताया आपको कि भजिया देखिए। अब आलू की भजिया क्या है कि नीचे जाती है, चिपकने लगती है। बड़ी कढ़ाई हो या चाहे पैन के जैसे होता है उसमें होता है, लेकिन फिर भी अलग अलग खुल जाता है। खुद आपके सामने मैंने दिखाया, और एक मिनट से ज़्यादा नहीं। और किसी भी चीज़ में बार बार चम्मच लगाओ ना तो टूटता ही है, तो थोड़ा संभल के काम करो तो सही बनता है, कोई भी चीज़ सही बनता है।
अगला वीडियो में कल या परसों में लाऊँगी पंजाबी मतलब रेस्टोरेंट स्टाइल पंजाबी कढ़ी। आप ज़रूर ट्राई करिएगा, कसम से मेरे घर अचानक कोई आए थे, बोले कि ये कौन सी कढ़ी है? तो ये देखिए मैंने गोभी को भी काट के ले लिया है। अब इसे थोड़े अलग तरीका बताऊँगी, पर मैंने आलू के बेटर में ही बनाया। जो बेटर मैंने बेसन के लिए रेडी किया था, उसमें मैंने गोभी का भी बनाया। पर इसे क्या करेंगे, तलने से पहले मैं यहाँ थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल दूँगी। इसकी टेस्ट दो गुना हो गया था, इतनी अच्छी लगी थी क्या बताने को। इसमें थोड़ा सा मैं डाल दूँगी चिली फ्लेक्स, हो तो डाल दीजिए, नहीं हो तो थोड़ी सी रेड चिली पाउडर भी डालेंगे, पर ये सब किसके घर में नहीं होता है। और इसमें मैंने थोड़ा सा नहीं, ज़्यादा नहीं, मैं थोड़ी सी मैं यहाँ डाली थी जीरा पाउडर, हल्का सा जीरा पाउडर डाला था मैंने, और थोड़ा सा मैंने यहाँ तेल डाला था, और ज़्यादा नहीं, गोभी के अनुसार थोड़ी सी नमक, बस थोड़ी सी मैंने नमक डाला था, और मेरी आदत है बस तीन बार डालने की, और थोड़ी सी तेल डाल दीजिए, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और थोड़ी सी क्रश किया हुआ धनिया, कभी भी एक बात याद रखिए, कभी भी भजिया बनाना तो क्रश किया हुआ धनिया आप ज़रूर डालिए, खड़ा धनिया जिसे हाथ पे मल लेते हैं, वो ये मैंने डाला, वो डालिए। और थोड़ी सी मैंने अजवाइन डाला था यहाँ पे, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मिक्स करने के बाद हम इसे तलेंगे। मैंने थोड़ा सा मैंने सोचा कि चलो तो यहाँ मैंने कस्तूरी मेथी भी डाल दिया था, और कस्तूरी मेथी का मैं देखती हूँ किसी दिन शॉर्ट लाती हूँ कि कैसे उसे रखा जाता है स्टोर करके। मैंने तेल डालकर अच्छे से मिक्स कर लिया, और जो मैंने बताया था कि मेरा आलू का बेटर था वही बेटर है, उसी में हम तलेंगे। आप उसी बेटर में गोभी भी बना सकते हैं, उसी बेटर में आलू भी बना सकते हैं। और बाद में आप कमेंट करेंगे तो एक से एक और भजिया मेरे पास है जो मैं ला दूँगी मैंने। तो देखिए उसी तेल में मैंने आलू को तलने के बाद मैंने गोभी का भी तल दिया है। और जो उसके नीचे के मसाले रहते हैं उसे मत फेंके, जैसे गोभी के तलने के बाद बच जाती है उस मसाले, वो बेटर में डाल दीजिए, सही रहता है। और एक बार बेटर में पूरी कटी हुई सब्जियां मत डालिए, जितना आपको निकालना हो बस उतना ही डालिए और थोड़ा थोड़ा कर कर डालिए। किसी भी कढ़ाई में पूरी भर के नहीं करना। मैंने बहुत से लेडीज़ को देखा है, अरे आ जाएगा आ जाएगा, इसमें ये भी डाल दो ये भी डाल दो, नहीं, आ जाने के चक्कर में कुछ पक जाते कुछ कच्चे रह जाते हैं। इसलिए इसे अच्छे से तलिए और अच्छे से बनाइए तो ये हो जाएगी आपकी करारी और क्रिस्पी भजिया। आप कमेंट करके ज़रूर मेरे को बताइएगा, मुझे अच्छा लगता है आप कमेंट करते हैं तो। कभी-कभी रेसिपी मांगते हैं तो भी अच्छा लगता है कि हाँ यार रेसिपी आपको कैसा लगा, अच्छा लगा कि नहीं लगा। और जो भी चाहिए वो आप चाहे बेकिंग में अगर चाहते हैं तो, लेकिन मेरी कुकिंग का चैनल है इसलिए मैं नहीं कर सकती हूँ, लेकिन बेकिंग में अगर चाहिए, मेरे बेकिंग है, मेरे मैंने बताया, मेरे पुराने व्यूअर जानते हैं कि मैं सेलिंग करती हूँ, मैं ऑर्डर लेती हूँ। मुझे खुद ही मेरा अभी शाम को पाँच बजे आठ बजे की मेरी ऑर्डर है, मुझे ऑर्डर भी देना रहता है, तो मैं सब करती हूँ। आप बताते हैं एक से एक, क्योंकि मैं खुद क्लास देती हूँ, कुकिंग क्लास देती हूँ, इसलिए मैं बताती हूँ, मैं कभी गलत नहीं बताती हूँ। और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा जितना मेरे पास होता है ज्ञान टिप्स, उतना मैं ज़रूर आपको देना पसंद करती हूँ। तो देखिए जो चिपक गया था धीरे धीरे हल्के हाथों से इसे तोड़ लीजिए, निकल जाएगी।
और ये सही से बनेगी। कभी भी बेसन को बिना छाने मत इस्तेमाल करना, तब जाके वो सही बनती है। भजिया हो चाहे कोई भी चीज़ हो। और हाँ, इसके बाद में और मैंने सोचा है कि एक और सरप्राइज़ आपको तीन मिठाई लेके आऊँगी, लड्डू, सॉरी लड्डू लाऊँगी तीन टाइप का। आप ज़रूर देखे होगा, लड्डू फटाफट बनेगी और घर के चीज़ों से बनेगी और इतनी यमी लगती है कि कभी-कभी मुझे खुद पे ही शक होता है कि मैं बना सकती हूँ क्या ऐसा। और ऐसे ऐसे टिप्स रहते हैं क्या बताने को। तो मेरे आज भी इस पुराने स्टूडेंट भी कॉल करके पूछते हैं कि दीदी ये वीडियो डाल दो, ये वीडियो डाल दो, और नए को तो मैं सिखाती ही रहती हूँ। तो इसलिए मैंने बोला कि मैं क्लास देती हूँ तो कभी मैं गलत वीडियो नहीं देती हूँ। ये देखिए मेरी गोभी की भी भजिया बन के फटाफट रेडी हो गई। तो चलिए अब आप भी जाइए किचन में, और मौसम अच्छा है और फटाफट ठंडियों में गर्मा गर्म भजिया बनाइए और सबको खिलाइए। और हाँ, मेरे चैनल पर मैंने पहले ही डाल दिया है, कुछ दिन पहले ही मैंने डाला है ग्रीन चटनी और मीठी चटनी और ये रेड चटनी, तीनों चटनी का वीडियो मैंने डाल दिया, आप जाके वहाँ से देख सकते हैं। वही वही चटनी हम लोग भजिया के साथ खाएंगे। तो ये प्लेट फ़ोटो खींचने के बाद एक एक बेटे ले लिया किसी ने, जिसको जो पसंद था वो ले लिया। बेटे को पसंद है तो मीठी चटनी के साथ लिया वो। ये भी चटनी का मैंने वीडियो डाल दिया है, मीठी चटनी खजूर वाली, ये लाल वाली चटनी है वो भी है। तो चलिए फिर मिलते हैं नई वीडियो नई रेसिपी के साथ।